हेलो फ्रेंड्स, आज हम karelafry बनाएंगे थोड़े अलग तरीके से। करेले और प्याज की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार इस तरह से बनाकर देखें, सभी बहुत पसंद करेंगे। यहाँ पे हम करेले को थोड़े अलग तरह से बनाएंगे। करेले में डालेंगे कुछ अचारी मसाला। इस मसाले को डालने से करेले में बहुत ही बढ़िया अचार जैसा टेस्ट और फ्लेवर आता है और इसकी कड़वाहट भी कम हो जाती है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे प्याज ले रही हूँ एक बड़ी, एक मीडियम साइज़ की कैरी ली है मैंने, और ये है ढाई सौ ग्राम करेले। एक बड़ी प्याज को मैंने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो बिल्कुल पतले स्लाइसेस करें ताकि वो फ्राई करने पे एकदम क्रिस्पी और टेस्टी हो जाएं। कैरी को धोकर छीलकर और अब उसको हम घिस लेंगे। तो यहाँ पे हम घिसी हुई कैरी डालेंगे और एक पूरी कैरी डालेंगे, क्योंकि खटाई डालने से जो करेले हैं उनकी कड़वाहट कम हो जाती है। कैरी से करेले में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और इसी के साथ हम डालेंगे अचारी मसाले, तो कैरी उसके टेस्ट को और भी बढ़ा देती है। अच्छी तरह से इसको घिस लेते हैं। अब ये ग्रेट करी हुई जो कैरी है इसको हम अलग रख देंगे। करेलों को मैं छील नहीं रही हूँ, मैं ऐसे ही इनको स्लाइसेस में कट कर रही हूँ। तो इसके एंड्स हटा के और इस तरह से पतले स्लाइसेस कट कर लें। अगर आप चाहें तो ऊपर से छिलके को थोड़ा सा स्क्रेप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे स्लाइसेस कट कर लिए हैं और आप देख सकते हैं कि जो स्लाइसेस हमने काटे हैं वो बहुत ही पतले हैं ताकि वो फ्राई करने पे एकदम क्रिस्पी हो जाएं। अब इसे एक बोल में डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम अलग तरह से करेले बनाने वाले हैं, तो इसको हम थोड़ा सा मैरिनेट करेंगे। तो कुछ मसाले डालते हैं इसमें, नमक, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे साथ ही। अब इसमें तेल डालेंगे। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच तेल डाल रही हूँ, कोई भी रिफाइंड ऑयल आप इसमें डाल सकते हैं। इसी के साथ हम डालेंगे बेसन। तो बेसन यहाँ पे दो चम्मच ले लें। तो इन्हीं सब मसालों और बेसन के साथ अब अच्छी तरह से इन करेलों के स्लाइसेस को कोट करेंगे। तो इस तरह से हाथ से अच्छी तरह मलते हुए सारे मसाले को इसके ऊपर कोट कर दें। तो जब ये अच्छे से फैल जाए तब हम इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। इन करेलों के स्लाइसेस को अब मसाला लगा के ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे, बस पाँच मिनट के लिए इसको रख दीजिए ताकि इसमें से एकदम से पानी ना छूटे। तो ये जो करेले हैं ये अच्छी तरह से सब मसाले से कोट हो गए हैं। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट और फ्लेवर आता है करेले में। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। पैन में ऑलरेडी ऑयल गर्म है, मैं ये करेले डाल के और इनको शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ हम ज़्यादा तेल यूज़ नहीं करेंगे। फ्राई करते समय आप रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बाद में जब हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे तो उसे हम बनाएंगे सरसों के तेल में। सरसों के तेल से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और हम बना रहे हैं acharikarele, तो उसके लिए सरसों का तेल और भी अच्छा रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एकदम क्रिस्पी से फ्राई हो गए हैं। बस पाँच मिनट लगते हैं इसको फ्राई करने में। सब तरफ से टर्न करते हुए अच्छी तरह फ्राई कर लें और करेलों को निकाल के अब अलग रख लेते हैं। अब करेले की सब्ज़ी तैयार करने के लिए पैन में डालेंगे तेल। तो यहाँ पे अब हम सरसों का तेल डालेंगे। तो दो चम्मच सरसों का तेल डाला है मैंने। इसमें डालेंगे एक चम्मच राई। इसी के साथ मैं सौंफ डाल रही हूँ एक चम्मच। अब डालेंगे इसमें कलौंजी आधी चम्मच और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हींग।
तो करेले में यूजुअली जो हम तड़का लगाते हैं उससे ये बहुत डिफरेंट है, लेकिन आप ज़रूर ट्राई करें इसे फ्रेंड्स, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है करेले की सब्ज़ी में। अब हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। बढ़िया सी खुशबू आ रही है इसमें से। अब प्याज डाल देते हैं। धीमी आंच पे चलाते हुए प्याज को भी फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पे प्याज को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। जब ये हल्की सी गोल्डन और क्रिस्पी होने लग जाएगी तभी हम बाकी के मसाले डालेंगे। करेले की सब्ज़ी में प्याज थोड़ी सी क्रंची ही अच्छी लगती है। अब मैं इसमें दो लाल मिर्च डाल रही हूँ सूखी। इसी के साथ थोड़ा सा और फ्राई कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं प्याज का कलर जो है वो थोड़ा चेंज हो रहा है और ये सुनहरी सी होने लग गई है। तो अब हम मसाले डालेंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं। धनिया पाउडर दो चम्मच डालेंगे यहाँ पे। अब नमक मैं यहाँ पे काला नमक डाल रही हूँ, तो सादे नमक की जगह काला नमक यूज़ करें फ्रेंड्स, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब इसमें आधी चम्मच गरम मसाला डाल देते हैं और इस मसाले को अब प्याज के साथ थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसीलिए हमने प्याज को पूरी तरह से फ्राई नहीं किया था। अब हम मसालों के साथ भी प्याज को फ्राई करेंगे। बस दो मिनट तक इसको चलाते हुए फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करें। तो ये मसाला अब फ्राई हो गया है। अब हम इसमें मिला देंगे जो कैरी हमने ग्रेट करके रखी हुई थी वो भी इसमें डाल देते हैं। तो ये छोटे छोटे अगर आप चेंजेस करेंगे तो ही ये सब्ज़ी बहुत ही स्पेशल और बहुत ही डिफरेंट फ्लेवर की बनेगी। करेले की सब्ज़ी में यूजुअली अमचूर पाउडर डाला जाता है खटाई के लिए, लेकिन यहाँ पे मैं कैरी डाल रही हूँ। इसका टेस्ट और फ्लेवर तो बहुत ही बढ़िया होता है और गर्मियों की ये दोनों बहुत ही स्पेशल चीज़ें हैं, दोनों ही बहुत ईजिली अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। अब फ्राई करे हुए करेले डाल देंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल हम नहीं यूज़ कर रहे हैं। जो हमने करेलों को फ्राई किया था वो भी बिल्कुल शैलो फ्राई किया है दो चम्मच तेल में। और सब्ज़ी बनाने के लिए भी हमने सरसों का तेल यूज़ किया है। तो सरसों का तेल बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, उसी को यूज़ करें सब्ज़ी बनाने में आप रूटीन में। करेलों को इस तरह से चलाते हुए थोड़ा सा बस फ्राई करेंगे एक दो मिनट तक और बस ये तैयार है। बहुत ही बढ़िया से लग रहे हैं। इसकी जो प्याज है वो भी अलग तरह से एकदम क्रिस्पी सी फ्राई हुई है और जो अचारी मसाला हमने डाला है उससे बहुत ही बढ़िया सी इसमें से खुशबू आ रही है। इसे सर्व करें चपाती या पराठे के साथ। आप इसे टिफ़िन बॉक्स में भी रख सकते हैं। ऐसी ही स्वादिष्ट रेसिपीज़ और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक देखते रहें Swadya Rasoi, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।